हाँ जी, आपकी अपनी संस्थान परिष्कार के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। एक बार फिर से काफ़ी लंबे समय के बाद मैं आपसे रूबरू हो रहा हूँ लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट करंट अफेयर के साथ, जो अभी 2 अक्टूबर को रिलीज हुए। और 2 अक्टूबर को क्या थी, गांधी जयंती थी। तो गांधी सम्मान पुरस्कार है वो किसे दिया गया उनके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा, अन्यथा कमेंट आपके लिए जिंदाबाद है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर आपके सामने, हमारे राजस्थान में कितने लोगों को गांधीवादी सम्मान मिला है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो 5 लोगों को है वो गांधीवादी सम्मान पुरस्कार है वो मिला है। अपन एक वीडियो, लेटेस्ट वीडियो और लेके आए हैं जिसमें राजस्थान रत्न कितने लोगों को मिला है वो आप कमेंट बॉक्स में कर देना। बाकी मैं पूरी फुल डिटेल के साथ है वो वीडियो आपके सामने ज़रूर लेकर आऊँगा। तो ये गांधीवादी पुरस्कार है वो 5 लोगों को मिला है, किन किन को मिला है उनके बारे में पूरी फुल डिटेल है वो अपन जानते हैं। इनमें पहला है जो कौन है, तो स्वर्गीय डॉक्टर एस एन सुब्बाराव जी है। कौन है? स्वर्गीय डॉक्टर एस एन सुब्बाराव जी है, जो ये आपको नाम दिख रहा है। जो ये है, इनकी मृत्यु हो चुकी है और इनका जन्म कब हुआ था तो 7 फरवरी 1929 को बेंगलुरु में हुआ था। और ऐसा नहीं है कि गांधीवादी पुरस्कार है वो सिर्फ थोड़ा सा काम करो और उसको मिल जाए, इसके लिए आजीवन है वो समर्पण रहना पड़ता है। जो गांधीवादी रूल है, अहिंसा के रूल है, उस पर चलना पड़ता है। और तो इन्होंने है वो गांधी सेवा आश्रम की भी स्थापना की थी। तो और 1993 से लेकर 1995 तक है वो सद्भावना रेल यात्रा की थी। और टोटल कितने राज्यों में की थी तो 21 राज्यों में की थी। और राष्ट्रीय एकता व सांप्रदायिकता सब सद्भावना का ये संदेश दिया था। जिनकी मृत्यु हो गई थी वो 2021 में है, इनकी मृत्यु हो गई थी। तो आप याद रखना, पहला नाम है डॉक्टर स्वर्गीय एस एन सुब्बाराव जी। चलिए दूसरा नाम देखते हैं, इनकी भी मृत्यु हो गई है। इनका नाम है श्री स्वर्गीय श्री नेमीचंद जैन भावुक। तो इनका पूरा नाम है स्वर्गीय श्री नेमीचंद जैन भावुक। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक तो गांधीवादी सम्मान पुरस्कार और एक राजस्थान रत्न पुरस्कार। आगामी एग्जाम रीट सेकंड सेकंड ग्रेड और सीईटी में आपको पक्का देखने को मिलेगा। जहां राजस्थान करंट अफेयर समसामयिक नाम लिखा है वहां इन दो में से आपको क्वेश्चन है वो आपके सामने एक पक्का मिलेगा। एक तो राजस्थान रत्न और एक है वो गांधीवादी पुरस्कार, इन दोनों में से एक क्वेश्चन है वो आपको देखने को पक्का मिलेगा। तो इनकी भी मृत्यु हो चुकी है, इनकी मृत्यु 2010 में हो गई थी।
और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो इनके जन्म है वो जोधपुर में हुआ था 1928 को, जुलाई को। और इन्होंने है वो 1956 में गांधी अध्ययन केंद्र की स्थापना भी की थी। तो आप ये इतना इंपॉर्टेंट है वो याद रखना है कि इन्होंने गांधी अध्ययन केंद्र की स्थापना कब की थी, तो 1956 में की थी। तो आप याद रखना। अब देख लीजिए ये इसमें लिखा है ना, वे अंतिम समय तक बापू के सिद्धांतों को जन जन तक पहुंचाने में जुट रहे। तो जो बापू के सिद्धांत थे वो लोगों तक पहुंचाए जाते हैं, वो ऐसे नहीं थोड़े समय तक, काफ़ी अपनी उम्र जित जब तक जिंदा रहते हैं, मतलब जब तक सांस होती है तब तक वो पहुंचाए जाते हैं, तभी इन्हें सम्मान मिलता है। तीसरा नाम है श्री अमरनाथ भाई। तो इनका जन्म है वो 1933 को हुआ था और ये गांधीवादी विचार विचारक थे। और श्री अमरनाथ भाई छात्र जीवन ही विनोबा जी, ये इनके बारे में ये आप डिटेल है वो आप देख सकते हो। तो इनके बारे में इतना याद रखना कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं और इनका जन्म है वो कब हुआ था। और बाकी इनका नाम, पांचों का नाम है वो ज़रूर आप याद ज़रूर रखिएगा। बाकी इनके बारे में डिटेल अगर आप नहीं भी रख पाओ तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। चौथा नाम है श्री कुमार प्रशांत। कौन है? श्री कुमार प्रशांत है। और इनका जन्म हुआ था कब? तो 28 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था। श्री कुमार प्रशांत गांधी शांति प्रतिष्ठान प्रतिष्ठान के अध्यक्ष हैं। किसके? तो गांधी शांति प्रतिष्ठान है ना, इसके अध्यक्ष है। तो आप ये याद जरूर रखिएगा। और गांधीवादी विचारों को है वो जन जन लोगों तक है वो पहुंचाए रहे हैं। और पांचवा नाम है डॉक्टर डी आर मेहता। कौन है? Doctor D R Mehta Jodhpur में 25 जून उन्नीस सौ सैंतीस को जन्मे, भारतीय प्रतिभूत और विनिमय बोर्ड सेबी के पूर्व अध्यक्ष हैं। ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि गांधीवादी पुरस्कार मिला है वो किसके अध्यक्ष रहे हैं, तो से, सेबी के भी ये पूर्व अध्यक्ष रहे हैं डॉक्टर डी आर मेहता। और एक प्रख्यात समाज सेवी भी है। और इन्हें राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार ऐसे अन-, अनेक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से इन्हें सम्मानित किया गया है। तो इनके बारे में ये इंपॉर्टेंट तथ्य है वो आप ये ज़रूर याद रख लीजिएगा। नाम के साथ साथ है इनके इंपॉर्टेंट तथ्य है वो ज़रूर याद रख लेना। और ये आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, अपनी परिष्कार के ऑफलाइन बैच है वो 5 अक्टूबर से हैं, वो थर्ड ग्रेड के हैं, वो स्टार्ट हो गए हैं, जिनका टाइमिंग है दोपहर में है। तो आप एक बार ज़रूर संपर्क कीजिए, ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन का भी लुत्फ़ उठाइए। अब मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में रूबरू होऊंगा जिसमें राजस्थान रत्न के बारे में अपन चर्चा करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।